कोशन में लोग क्या देखते हैं यहाँ पे simply थोड़ा adjust करना पड़ेगा जैसे यहाँ पे हम 4 plus add कर ले add कर ले और 4 separate कर दे तो x plus 4 minus 4 ठीक है upon क्या हो जाएगा आपका x plus 4 इतने के नीचे ये under root x plus 4 अलाग इतने के नीचे अलाग ठीक है तो यह क्या हो जाएगा आपका that comes out to be x plus 4 upon square root of x plus 4 and minus dx लिख देगे minus 4 upon square root of x plus 4 dx अब यहाँ पे क्या है ये एक तरह से क्या है a upon under root a है तो a को हम क्या लिख सकते है under root a into under root a a कड जाएगा तो under root a बचेगा that means यहाँ से जो बच जाएगा वो under root x plus 4 हो जाएगा dx plus यह यह कहें कि rationalize कर लिया हमने under root x plus 4 से क्या कर लिया multiply divide कर लिया minus इसको exponential form में लिख लेते हैं और 4 बाहर करते हैं integration से तो यह हो जाएगा आपका x plus 4 की power minus 1 by 2 minus क्यों आया है numerator में लिखेंगे तो minus आजाएगा यहाँ भी हम exponential form में लिख लेते हैं क्योंकि सारे formula हमारे पास मौझूद exponential form में हैं अब यह चीज क्या हो गई यह हमारा हो गया यह fx है power n है और f dash x इसका derivative कितना आएगा 1 आएगा तो one of course यहाँ पर हम लोग realize कर सकते हैं कि यह one है तो यह हमारा fx है यह हमारा क्या हो गया f dash x हो गया और यह power n है ठीक है इसी तरह से यहाँ भी सो सकते हैं कि यह fx है और यह उसका derivative है तो हम standard form जो हमें पता है वो लगा देते हैं तो क्या हो जाएगा आपका nx हो जाएगा जैसा formula में देख रहे है x plus 4 की power half plus 1 upon यह 3 by 2 आएगा नीचे भी 3 by 2 तो यह 2 by 3 हो जाएगा यहाँ भी 3 by 2 कर देते हैं minus 4 और यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका x plus 4 की power 1 by 2 और नीचे 1 by 2 2 यहाँ आजाएगा तो 8 हो जाएगा खेर यहाँ से क्या करते हैं अंडरूड यह अंडरूड x plus 4 है यहाँ पर इसको अलग-अलग कर सकते हैं मतलब x plus 4 की power 1 by 2 common कर लेते हैं तो integration हो चुका है बस system को simplified version में express करने कोसिस की जा रही है तो यह हो गया आपका 2 by 3 common कर लेते हैं और साथ में x plus 4 की power 1 by 2 common कर लेते हैं common करने के बाद क्या system दिखेगा चुकि 2 common हो गया है नीचे से 3 common हो गया है वहाँ से एक bracket common हो गयी है x plus 4 की power 1 by 2 तो उस क्या बचेगा x plus 4 की power 1 मतलब x plus 4 बचेगी bracket यहाँ से 2 common हो गया है ठीक है 4 बचेगा यहाँ पे minus 4 3 यहाँ पे था नहीं तो 3 यहाँ पे एक तरह से multiply और divide हुआ है तो नीचे वाला 3 common हो गया उपर 3 बचा होगा तो नीचे 3 हो गया और यह तो common होई चुका है तो सिर्फ इतना बचा अब इसको solve कर लेते हैं तो that comes out to be 2 by 3 x plus 4 की power half और यह जाएगा x और minus 8 तो that is your final answer